हेलो गाइस, आज हम बात कर रहे हैं 72 Hoorain Movie की Box office रिपोर्ट की। गाइस, इस मूवी का है आज Box office पर तीसरा दिन और आज है संडे, और संडे होने की वजह से इस मूवी की ऑक्यूपेंसी में काफी बड़ा जंप देखने को मिल रहा है। तो गाइस, अगर बात कर लें इस मूवी की डिटेल्स की, तो ये movie crime drama thriller movie है और वहीं ये मूवी बनी है टेररिज्म पे। और गाइस, कहीं ना कहीं इस मूवी में जिहाद वगैरह भी दिखाया गया है, जिस वजह से इस मूवी का जमकर विरोध हुआ है। काफ़ी ज़्यादा एफआईआर भी पुलिस स्टेशन में दर्ज हुई थी, बट उसके बावजूद इस मूवी ने Box office पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कमाई की और साथ ही विरोध करने वाले का मुंह भी बंद कर दिया। तो गाइज, ये मूवी बनकर तैयार हुई थी 7 करोड़ रुपए के बजट में और वहीं इस मूवी को रिलीज किया गया 650 स्क्रीन्स पर। अब अगर बात करें इस मूवी के Box office collection की, तो गाइज मैं आपको बता दूं कि इस मूवी को पब्लिक से अच्छा रिस्पॉन्स मिला और अच्छा रिस्पॉन्स मिलने की वजह से इस मूवी का कलेक्शन भी काफी ज्यादा बढ़िया रहा है। तो इस मूवी ने अपने पहले दिन ओपनिंग ली थी 1 करोड़ 50 लाख रुपए की और वहीं अपने दूसरे दिन कमाई कर ली है लगभग 2 करोड़ 90 लाख रुपए की। और अगर आप बात करें आज यानी कि इसके तीसरे दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से ज्यादा बनी हुई है और ये मूवी आज लगभग 3 करोड़ 10 लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का 3 दिनों का कलेक्शन आ रहा है 7 करोड़ 50 लाख रुपए। इसका इस 3 दिन और 7 करोड़ 50 लाख रुपए और इस मूवी ने इसका बजट कवर कर लिया है और ये मूवी 102 दिन में Box office पर हिट का टैग ले सकती है। तो अब देखना यह है कि मंडे के बाद ये मूवी Box office पर टिक पाती है या फिर नहीं। तो गाइस, आप लोगों को क्या लगता है, 72 Hoorain Movie Box Office पर हिट होगी या फिर नहीं? अपनी राय मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।